अलो बच्चों, क्लास 9 के लिए एक टॉपिक ले रहा हूँ मैं, पॉलिनॉमल में से उठा रहा हूँ Now to find the zeros of polynomials सबसे पहले zeros का मतलब आप समझें, क्या है zeros? zeros का मतलब है value value of x अगर आपको polynomial x में दिया हुआ है तो x की value को find करना क्या कहलाता है? zeros find करना होता है ठीक है? zeros, यानि x की value को find करना क्या कहलाता है? zeros, इसको zeros बोलते हैं, ठीक है? या और भी एक नाम है इसका root और क्या बोलते हैं इसको? root अगर आपके पास में लिखा है how to find the या find the root of polynomial find the value of x तो एक ही मतलब है इसका कि हम क्या कर रहे हैं? zeros निकाल रहे हैं zeros किस तरह से निकाला जाता है? तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? मैंने तीन question लिए हैं आपको समझाने के लिए तो आपको मैं तीन question समझा लेता हूँ पहले और पिर आपको आज मैं practice के लिए दूँगा पढ़ा पढ़ा से आप कर रहेंगे इसको तो देखिए सबसे पहले solution लिखता हूँ मैं आप क्या करेंगे? lat सबसे पहले आप px को is equal to 0 ले लेंगे अब px क्या है? आपके पास में 2x है तो 2x plus 1 is equal to 0 इसको उधर धेज दीजिए तो 1 is equal to 0 minus 1 और 2x हमारे पास में क्या आ गया? x is equal to minus 1 upon 2 it is the 0 0 यह answer है आपका इस polynomial का यह 0 है अब कैसे है 0? इसे उठा के इसके अंदर रख दीजिए तो कैसे रखेंगे आप देखे? 2 into minus 1 by 2 x की जगह रखती है आपने और plus 1 ठीक है? यानि p अगर आप value रख रहें इसकी तो यह कहलाता है value of p at minus 1 by 2 तो यहां पर रखा आपने आपके पास में minus 1 बना गया 2 से 2 कड़ गया plus 1 is equal to 0 तो यानि कि polynomial को 0 बनाने वाली जो value है वो उसका 0 कहलाता है बस मज़नाएगी है यह आपको polynomial को 0 बनाने वाली value उसका 0 कहलाता है उसका root कहलाता है वो value कहलाती है यहां पर भी यही काम बरेंगे let p x is equal to 0 हमने p x को 0 माना तो a x plus b is equal to 0 हो गया that is a x plus b is equal to 0 तो अब आप उसको b को उदर भेज दीजे x is equal to minus b upon a यह अंसर आगया आपका बहुत easy है बच्चों अब इसमें सबसे बड़ी problem है यह क्या करें इसका क्या करें सर तो देखिया हम तो हमारे method पर चलते जाएंगे p x is equal to 0 यानि that is इसको बोलते है यानि that is that is ठीक है x to x is equal to 0 2 का divide करते हो 0 में तो हमारे पास में x is equal to 0 बच्चों आज आपको क्या find किया आपने 0 निकालना find किया exercise देजेता हूँ पड़ापट से आप 5-6 सवाल कर लीजे आपको tips को जाएंगे आज की practice exercise है find the zeros of polynomial फटापट से निकालेंगे याज